अपने इलाके से खास वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजे और नीचे डिप्सक्रिप्सन बॉक्स में लिंक क्लिक कीजे कि अपने उसी स्टोरी को कबर किया तो उसका कुछ असर हुआ है काफी असर किस तरह का असर हुआ और क्या समस्या हुई आप जो था थोड़े बहुत नाली खोदा जिया तो पानी अहलका क्रास होने लगा तिर भी भराव भी मार रहा है ज्यादा बहुतरे नरूप से हो जाए तो अगे करास करने के लिए पानी की बिवस्थाए नहीं तो अभी किर जाएगा तो इसमें यही प्रिवेस नहीं हो रहा है पानी तो गहरा है तो गहरे की करा आप लोगों को दिक्कत नहीं हो रही है तिक्कत कहें नहीं हो रही है अब यत्ते पानी का दिक्कत है तो महां कह तो कैसे आपके यहां अंदर आता था पानी यह पानी वहां से आया दीदी? तो जैसे मौन यहां मुंचा है निकलने की जगा नहीं है तो यह अंदर से यहां का बेन गया है पूरे अभी यह देखो यह है से पानी topics रहा है यह पोर्छा रहा है उपर मेरे कौत हमें बेख और पुचा रहा थे तदि मैं यहीं बोली थी कि पानी की असर जहोंने को हो तो क तसील्या साहब जी आए थे, दस-फंदरा दिन आइसिन हो गए, जब सिकाइथ होई है तभी आए थे, तो क्या कहा उनों ने और फिर उन लोगों ने किया, उन लोगों ने ये किया, जैसे आए तो खुद्वाने लगे हम लोग, हमसे कहा गाया, कि खुद्वाव प्रदान जी से खुद्वा दिया, तसिल्या साहम लेग पाल साथ सब इस दिरे, कई लोग थे, सब ने कहा, ताहम से मोके में लेवर नहीं मिली, यहां के लोगों खोदी, ताहम खोदी, प्रदान जी के लड़के हम खोद के अपना नाली को बनवाया, तो वहां पर प्रहरी में बस्ती है वहां पर नाला जो खुद में की लिए जल भरा हो था, वहां के लोगों ने सिकाय को थी, उस पर क्या कारवा ही हुई थे? उसमें हम लोग गय थे, तो तुकि पानी भरा हुआ था, इनके जो घर बने हैं, तो काफी नीचे बने हैं, तो बगल से हम लोग कहाया थे प्रदान जी को, इसमें थोड़ा सा ये पतली से नाली बेर फुट की, और काफी गहराई से नीचे आगे नाला लगा हुआ है, तो म पूरा हुआ तो, हम जाएंगे ना, हम देखें को रोग रहा भाई, अगर कोई प्रावल्लम है तो मैं जाओंगे, मैं कुछ साल उकरा दूगा जाके, तो